वेलकम फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम फायर सेप्टी एंड ट्रेनिंग के उपर बात करेंगे बहुत सरा हस्पिटल में आज तक ऐसे भी ख़बर आ रहा है बहुत सरा आग लग गया तो ऐसे कंडिशन में आपको क्या करना चाहिए कैसे पेसेंट को सेवली वहां से मैनेज करके निकलना चाहिए और कैसे फायर को एक्स्टिंग्विस करना चाहिए उसको उपर में डिटेल्स में बात करेंगे जब कोई hospital में inspection और visit होता है तो अब इसको पर बहुत सारा question पूछा भी जाता है So how to extinguish a fire, how to operate fire extinguisher and what to do in case of fire and इसके related जो terms है raise and pass क्या है देखिये, this training is to understand how to use fire extinguisher, ओ fire extinguisher use करने का जो process है उसको pass short form से जाना जाता है pass, transfer, pull, aim, squeeze and sweep, details में बात करेंगे and how to respond to a fire is abbreviated as raise, that means rescue, alarm, then confine and extinguish So बहले जान लेता है raise क्या है, raise मतलब remove, alarm, contain or confine, then extinguish or evacuate details में समझते हैं के term क्या है, remove, remove everyone from the area अगर कहीं जगा पे आग लग जाए, तो पहले वहाँ पे जो patient है उसको वहाँ से rescue करना चाहिए and वहाँ पे निकल के safe जगा में ले जाना चाहिए, यह पहला step है दूसरी step क्या है, alarm, अगर building में जो alarm station है, वह उसको pull करके alarm को activate करना चाहिए, ताकि control room में जो है उसको पता चले, जो कहीं पे आग लग गया है ठीक है, and उसके बाद according to action plan जो है वो लोग और जो involve है fire related यह करने के लिए वो ऐसे plan करके काम करेगा, आप भी उस team में attach हो सकते हैं, ठीक है तिज़री बात क्या है, content और confine, ठीक है, क्या है, यह क्या है, once the room or area has been cleared जो patient था, उसको अगर आप वहाँ से सेबली जब निकला जाएगा, उसको बात उसको एक separate zone में door close करके उसको ताकि ओ आख ज़्यादा area में ना फैले, ठीक है, और जो team है, आग निभाने के जो team है, ओ आने तक ओ आख को ज़्यादा दूर तक ना spread हो जाए, उसके लिए यह content करना जोड़ी है next क्या है, extinguish और भागवेट, extinguish कैसे करें जाए, वह बाद में discuss करेंगे, fire extinguisher जो है, कैसे यूज करते है वह extinguish सके तो अच्छा है, अगर नहीं हुआ, तो आप वह जगा खाली करके निकल जाए, ठीक है so use करने के जो तरीका है, वह है pass, pull, मतलब यह जो fire extinguisher है, उसको pull करना है, फिर aim करना है, आग जहाँ पे लग गया और squeeze करके वह reagent जो है, जो आग को बुझाए, उसको squeeze करना है, और उसको बाद sweep करके आग को निवाना है so details में बात करेंगे, पहले जो है, pull the pin, यह देखे, यह pin है यहाँ पे, इसको pull करना है pull करके, क्या होगा, extinguisher जो है, वो seal को break करना है, दूसरी बात क्या है, जहाँ पे आग लग गया, वहाँ पे save distance maintain करके, almost 6 feet distance follow करके, उसको aim करना है bottom of the fire, जहाँ पे आग लगे, इस आग को देखे, इस bottom को aim करना है, उपर नहीं, इस bottom को, ठीक है और, next step क्या है, squeeze, squeeze the handle together to discharge the extinguishing agent inside अदला, fire को extinguish करने के लिए, जो reagent है, chemicals है, उसको squeeze करके, निकला जाएगा देखी, यहाँ से, यहाँ से squeeze करेगा, दो हाथ देखे, squeeze करेगा, उसके बात क्या है, sweep sweep from left to right, until the fire gone, ठीक है, so sweep, next step, बोल दिया, अभी देखिए, इतना टाइप का fire लगने का material जो है, कौन्स कौन material से आग लग सकता है, वो उसको उपर थोड़ी जानकारी ले ले लेते है class A, मतलब जो fire है, वो wooden materials, paper और textiles, copper जो है, उन में से लग जाता है, वो material class A, टाइका आग कहा जाता है class B, मतलब, flammable liquid, जैसे petrol, diesel और कोई oil, वो class B, and class C, मतलब, कोई gases, fire involving gases, जैसे LPG, liquid petroleum gas, ठीक है और class D है, fire involving metals, कोई भी metals हो सकता है, ठीक है so, ऐसे करके fire को extinguish करने के लिए, इस type का powder रहता है so, class 1 powder, class B powder, class C, class D, ऐसे करके, कहीं कुछ material से अगर अग लग जाए, अगर उसको source पता है तो accordingly, ये सब कौन सी fire extinguisher चाहिए, वो हम लोग पता लग सकते हैं, वोसी fire extinguisher यूज कर सकते हैं लेकिन nowadays, combination fire extinguisher यूज होता है so, ये कोई भी fire extinguisher कहीं से भी आग लगने से काम करता है so, ये basic concept के लिए discuss किया अभी देखिए, अगर कहीं जगे पर आग लग जाए, तो आपको कैसे वहां से निकलना जाए पहली बात है, जो आपका face है, nose है, उसको आप थोड़ा सा handker chip देके उसको cover कीजिए ताकि ये noxious gas आपको lungs में ना entry ले, ठीक है, दूसरी बात, आपको ऐसे करके crowling movement करना है, picture में देखिए, ताकि उपर में जो noxious gas रहता है, ज्यादा attack करता है, ज्यादा noxious gas उपर में ही रहता है, इसलिए अगर आप crowling movement में जाएंगे तो आपको honey होने की chances कम है, and make exit from a suitable point, if you have any question, feel free to ask.